दिसंबर 2019 दिसंबर का महिना समन सामाज के लिए बहुत ज़्यादा हल चलका होता है जितने भी सामाजिक संग्ठन हैं जो टुकलों में बटे हुए हैं जो टुकले टुकले करके सभी अपने आपको प्रधान और खास तोर से जो अध्यक्षता करते हैं जिनको अध्यक्षता का बहुत ज़्यादा होना राता है या जो अध्यक्षता के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास करते हैं सबी अपने-पने कायकरम लगाते हैं पूरे देश के अंदर, ये कायकरम जो नेतागण है, उन सब का विचार और जो उन सब का idea है वो बावास आपके ऊपर ही बताते हैं, वो कहते हैं कि हमारा जो विचार है, जो हमारी ideology है, वो बावास आव अम्बीडगर की ideology है, सबी बहु नीका संग्टन सबसे अच्छा है और वही क्रांती करेगा, वही समण समाज को आगे बढ़ाएगा और वही बावस आपके द्वारा जो भी इवस्था दी गई है उसको बचाएगा और उसको आगे रखेगा। सभी को ऐसा समझा जाता है जितने भी कारे करता है। कारे करता ये मानके चलता है, ये उम्मीद करता है कि जो बात उसे बताई गई है वो बिलकुल ठीक है और जो हमारे नेता ने ये बात बताई है उसके नुसार हमें महत करनी चाहिए। जो वो छुटियां लेते हैं और छुटियों का पैसा करता है वो अलग है और जो वस्था में सारी चीज़ें हलचल में आती हैं वो अलग है ऐसे बहुत सारे संग्धन अपना-पना काम करते हैं कोई राष्टे अधिवेशन लगाता है कोई state level का अधिवेशन लगाता है कोई जिला level का अधिवेशन अगर आप खाली दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में हर संडे तीन चार बड़े बड़े कायक्रम लगते हैं पूरे देश में लग रहे हैं दिसंबर के महिने में सभी को ये उम्मीद होती है कि हम कुछ ना कुछ ना कुछ कुछ करेंगे और इसको बहुत ज्यादा साल हो चुके हैं 30 साल, 35 साल, 36 साल सभ अधिवेशन पर अधिवेशन सभ कन्वेशन पर कन्वेशन लगाया जा रहे हैं मगर परणाम नहीं आ रहे हैं क्योंकि परणाम क्या होता है परणाम होता है कि जो बावा साब ने हमें बापस हमें दिया वो वहीं रुकना चाहिए जहां में दिया था इसके लावा जो बावा साब ने हमें दिया वो आगे बढ़ना चाहिए इसके लावा जो नएने चीज़े आ रही है उनमें हमारी हिसेदारी बढ़नी चाहिए और हमारी भागेदारी पहले से भी कम होती जा रही है। इसका जो सबसे प्रोख कारण है वो ये है कि अगर ये सारे अधीवेसन इखटे होके एक साथ होते, एक जगे होते, किसी भी जगे होते, तो आप सोचिए कि ये जो अलग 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 जो पूरे भारत में, पूरे देश में जो अधीवेसन होए अगर वो एक होते तो उसमें लाखो आदमी आता और जब लाखो आदमी उसेशार को उससीरत करुष एक बात को आगे बढ़ाता है तो सरकार उस बात को मान लेती है क्योंकि वो इक ताकत होती है अ Nephrasad obsess का हिस्सा है तो बड़ा हिस्सा होगा तो बड़े हिस्सेदारी मिलेगी तो कम से कम नुकसान रुख जाएगा और आपके फायदे होने शुरू हो जाएगे मगर आप छोटी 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 बहुत सारे दीविसन लगा होगे तो वो एक छोटी ताकत होती है, सरकार उसको मानने के लिए बाध्य नहीं होती है क्योंकि आपस में ही कमप्टिशन है, पहले तो आप आपस में ही लड़ लीजिए एक का कारे कटर दूसरे के यहां नहीं नहीं जाता, ऐसा उसको सिखाय जाता है दूसरे का कारे कटर तीसरे के यहां नहीं जाता और सब का विचार धारा एक है, और सब की बाध एक है होगी तो वो जाल को नहीं उडा सकती कबूतर का जुंड होगा चडियाओं का जुंड होगा तब जाल को उडा के ले जाएगी ये बातें सब वो सिखाते हैं सब बताते हैं मगर इस पर खुद अमल नहीं करते कि अगर सारे संग्ठन इकटे होंगे तो इतनी आफ़त करने की जोत नहीं है हमारा हमारे जैसे लोगों का बहुत पैसा बचेगा हमारा समय बचेगा हमारी बात में दम होगा पंदे परसेंट लोग हैं पंदे परसेंट लोगों के अगर हजारों संग्ठन होंगे अगर हजारों नेता होंगे तो बात को नहीं सुनेगा नेता बेसक हजार में सीट है, राजेसवा में सीट है इसके अलावा कितने सारे गाउं के परधान है, जो 6-7 लाग गाउं के परधान है, फिर वार्ड के कॉंसरे मेंबर, यानि कि लाखो नेताँ की जरूत है नेता बेसक लाखो हों, मगर अधीवेसन एको, संग्ठा का एक ऐसा जुनून होता है कि वही वही आगे रहे इसलिए वो किसी को आगे भी नहीं बढ़ाएगा वो बात मानेगा भी नहीं है और गरतन्त की बात करेगा मर गरतन्त पर आधारित व्यवस्ता की बात नहीं करेगा उसे अपने हैं लागू नहीं करेगा उसे सोय समूर नेता बनने का शौक भी हो जाता है और कैई बार वो बहुत ज़्यादा इंस्रिकॉर्टिक फील करता है उसे लगता है मेरा क्या होगा अगर मुझे से काबिल लोग आ गए मगर ये देखना चाहिए कि अगर एक समूर ताकतवर रहेगा तो उसमें सभी को जगे और सभी को इस्थान मिलेगी और ना भी जगे मिले ना भी इस्थान मिले तो आप जिस उद्देश से के लिए आप आए हैं कि आपका समाज ताकतवर होना चाहिए वो दिस से तो आपका पूरा होई जाएगा अलग-अलग रहने से हजार साल तक भी आपको कुछ नहीं मिलने वाला क्योंकि छोटी-छोटी तागतों को कभी नमबर नहीं आता कि वह सत्ता में या वह सकार से कुछ प्रत्त कर सके या उनकी बात सुनी जाए इसलिए सारे कारे करता इस बात को सोचें अपने अपने नेता अपने अपने लीडर से ये बात कहें कि हमें अगर आप ये कहते हैं कि संग्ठन में शक्ति है संग्ठन में आना चाहिए संग्ठन एक साथ होने चाहिए तो भाई आप क्यों नहीं खटे होते आपको क्या दिक्कत है क्या परिसानी है और यकीन मानिये उनका सब लोजिक बेकार है अगर वो कोई लोजिक देते हैं कि हम आपास में इखटे इसली नहीं होते या उसली नहीं होते वो इसली नहीं इखटे होते हैं कि उनको कहीं लालच है उनको कहीं डर है उनमें कहीं अधुरी जानकारी है वो कहीं आधे intellectual हैं उनको कहीं समझ में नहीं आ रही है बात या वो बात को घुमा रहे हैं क्योंकि वो नहीं चायते कि आपका फाइदा हो फाइदा हमेशा संग्ठन में है संग्ठन अगर लोगों का है तो संग्ठन नेताओं का भी होना बहुत जरूरी है 14 अप्रेल 2020 तक सभी नेताओं को इखटा होना है ऐसा समझ समाज ने निश्टित किया है जो आम आदमी हैं उनकी एक्छा है और अगर ऐसा नहीं होते हैं तो बहुत साइट लोगों से हमने बात की है उन सब की एक बात निकल के आती है कि अगर ये इखटे नहीं होते है तो इनका जो फाइनेंस है यानि जो हम इनको पैसा देते हैं वो इनको बंद कर दिया जाए जो इनको हम खाना देते हैं वो बंद कर दिया जाए जो इनके कायक्रम में हम जाते हैं बंद कर दिया जाए, इनका कारे करता अगर कोई आता है, तो उसको कह दिया जाए कि पहले आप सब इखटे हो जाए क्योंकि हम अलग-अलग पैसा नहीं देना चाहेते, अलग-अलग कॉल पर नहीं आना चाहेते, अलग-अलग क्रांती नहीं आती ज़रू कोई न कोई गवड है हमको सिखाते हैं कि सब को साथ आना चाहिए संग्ठन में शक्ती है खुद नहीं इसको मानते जातो हम पागल है या वो हमें बता है कि संग्ठन में शक्ती है तो वो खुद क्यों नहीं खटे होते मगर समढ समाज ये जानता है कि अब emergency है अब आपातकाल है आपको इखटा होना ही पड़ेगा अपरेल का महिना बावास आपके birthday का महिना है 13 तारिकी साम तक आप इखटे हो जाएए वरना जैसी अवाज आ रही है जैसा लोग कह रहे है फिर आपका कोई भी सहयोग नहीं करेगा और सहयोग का फायदा है भी नहीं क्योंकि अलग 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 आप हमें मारोगे हमारे पीछे जालो लगवाओगे हमारे गले में एक टोगरा लगवाओगे वो समय आ जाएगा बहतर है कि हम कम से कम आपको सहयूग ना करें क्योंकि ये अफसोस नहीं रहेगा कि हमने संग्ठन की बनाया और उन संग्ठनों ने आपस में नेता बनने के चक्कर में या आदिय दुरी जानकारी बनने के चकर में हमें मरवा दिया कम से कम ये नेताओं पे दोस आरोप नहीं आएगा इसलिए नेताओं ने जो जुम्मदारी लिए है उसको पूरा करना चाहिए और इस बात को समझते हुए समर समाज के आंदुलन के लिए आप सबको 14 अपरेल तक हर हलत में खटे होना है धन्यवाद नेताओं में हुए से जुम्मदा नबित है बाइस बाहसी है ढरो झाल झाल झाल